नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं Tuberculinum के मानसिक लक्षण को आसान और छोटे शब्दों में समझाने का प्रयास करूंगा। होम्योपैथी को अपने अस्तित्व में आए 200 वर्ष से ज़्यादा समय बीत चुका है, परंतु अभी भी कुछ दवाएं ऐसी हैं जिनके लिए हमने कुछ खास लक्षण ही निर्धारित कर रखे हैं और कुछ खास हालतों में ही इनका प्रयोग करते हैं, जो कि होम्योपैथी के नियमों के विरुद्ध है। इनकी असली तस्वीर को कभी हमने जानने की कोशिश नहीं की। इन्हीं दवाओं में है Tuberculinum. बहुत से होम्योपैथी डॉक्टर इसका प्रयोग तभी करते हैं जब परिवार में ट्यूबरकुलोसिस का इतिहास हो या फिर उनके द्वारा चुनाव की गई दवा ठीक से काम नहीं कर रही हो। किंतु जब आप इसे ध्यान से देखेंगे तो इसकी अपनी ही एक बड़ी साफ और स्पष्ट तस्वीर बनकर हमारे सामने आती है और फिर यह आम प्रयोग में लाई जाने वाली दवा बन जाती है। इसका सबसे ज़रूरी लक्षण यह है कि इसका रोगी हर चीज़ में जल्दी-जल्दी बदलाव चाहता है और अपनी इसी बदलाव वाली सोच के कारण ही वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमना फिरना पसंद करता है और यात्रा करने का भी काफ़ी शौकीन होता है। मटेरिया मेडिका के माइंड सेक्शन में आप पाएंगे कि Tuberculinum वाला रोगी बहुत लंबे समय तक एक डॉक्टर से दवा भी नहीं लेता, वो जल्दी-जल्दी डॉक्टर बदलता रहता है। इसका कारण यह है कि वह एक चीज़ से जल्दी ही ऊब जाता है और इसलिए बदलाव चाहता है। छोटी सी आयु में ही अकलमंदी जैसी बातें करने वाला, आशाजनक, होनहार किंतु बहुत ही भयानक गुस्से वाला इंसान होता है। कभी-कभी अचानक ही उसे गुस्से के दौरे पड़ते हैं और फिर वह गुस्से में चीज़ों को उठाकर फेंकता है। गुस्से में जो चीज़ भी उसके हाथ लग जाए उसे ही वह सामने वाले व्यक्ति पर उठाकर फेंक देता है। फिर वो किसी की परवाह नहीं करता। यदि चीज़ सामने वाला व्यक्ति को छू गई तो ठीक, नहीं तो क्रोध में अपने को ही सजा देने लगता है। जैसे अपने ही सिर को जमीन पर पटकना, अपने ही बाल को नोचना, अपने आप को ही दांतों से काटना। दूसरों से बदला लेने की भावना सदैव उसमें बनी रहती है। दुख या क्रोध में किसी के बाल खींचना या अपने ही बाल नोचना Tuberculinum का विशेष लक्षण है। गुस्से में डराना, धमकी देना, घर से भाग जाने की और कई बार ऐसा कर भी लेता है। गुस्से में दूसरों को गलत बोलता है, गाली देता है और तोड़-फोड़ भी करता है। गुस्से स्वभाव वाला इंसान होने के बावजूद भी वह बिल्लियों, कुत्तों और किसी बुरी घटना के घटित होने से डरता है। काफ़ी मेहनत करने वाला इंसान है, कभी भी खाली नहीं बैठता, कुछ न कुछ करता रहता है। और यही माइंड रूब्रिक आप Tuberculinum में पाएंगे। आशा करता हूँ ये शॉर्ट वीडियो आपको Tuberculinum के विषय में समझने में मदद करेगा। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।